कि हमारी धर्म यात्रा, संस्कृति, संस्कार सब दिखाई दे रहे हैं इसमें।
के साथ इस पूरी यात्रा को और मां नर्मदा के
तो वही देखने आया हूँ मैं कि प्रकृति के जुड़ने के लिए
खबरें पहुंच।
संस्कृति के साथ ये यात्रा निकल रही है और बहुत अद्भुत है।
आज सावन का दूसरा सोमवार है और Jabalpur में मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी कांवड़ यात्रा निकाली जा रही है। इसमें लगभग पच्चीस हजार कांवड़िए शामिल हैं और आप देख सकते हैं कि ये जो कांवड़ यात्रा है नर्मदा के तट ग्वारी घाट से शुरू हुई है और ये कांवड़िए जो है इसमें प्रकृति का संदेश और पर्यावरण बचाने के लिए लोगों को प्रेरित करने निकले हैं। इनकी एक कांवड़ में पौधा है और दूसरी कांवड़ में जो है नर्मदा जल है और ये कांवड़िए लगभग पैंतीस किलोमीटर का सफर तय कर कैलाश धाम मटामर पहुंचेंगे, जहां पर वह भगवान भोलेनाथ का जलाभिषेक करेंगे और इस पौधे को कैलाश धाम की पहाड़ी पर रोपेंगे। अभी तक अगर जो आयोजक हैं उनके अनुसार पच्चीस हजार लोग इस बार इस यात्रा में शामिल हुए हैं, जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। और आप देख रहे हैं कि इस यात्रा में शामिल होने के लिए नगरीय प्रशासन मंत्री kailash vijayvargiya Jabalpur आए हुए हैं और वो खुद इस यात्रा में शामिल हैं और यहाँ इस यात्रा में शामिल होकर जो कांवड़िए हैं उनका उत्साह वर्धन भी कर रहे हैं। kailash vijayvargiya जी जी जो है नगरीय प्रशासन मंत्री है और ऐसे में ये जो यात्रा है इस यात्रा में शामिल होने के लिए Jabalpur हम बात करते हैं। हाँ सर, आज जो है मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी कांवड़ यात्रा कहलाती है। इसमें प्रकृति को बचाने के लिए कांवड़िए पौधा भी लेकर चल रहे हैं और नर्मदा जल भी लेकर चल रहे हैं और आप भी शामिल होने आए हैं।
तो वही देखने आया हूँ मैं कि प्रकृति के जुड़ने के लिए संस्कृति के साथ ये यात्रा निकल रही है और बहुत अद्भुत है। मैं Jabalpur के आयोजकों को बधाई देता हूँ।
सर, जो कांवड़िए हैं जिनका उत्साह आप देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे कि मध्य जो मध्य Jabalpur में मध्य प्रदेश की संस्कार धानी कहलाती है और ये जो यात्रा बारह साल पहले शुरू हुई थी, लगातार इसमें अब संख्या बढ़ती जा रही है, आज पच्चीस हजार हो गई है।
यही हमारी बताया ना मैंने कि हमारी धर्म यात्रा, संस्कृति, संस्कार सब दिखाई दे रहे हैं इसमें।
Jabalpur में आज मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी कांवड़ यात्रा निकाली जा रही है। इस कांवड़ यात्रा में पच्चीस हजार कांवड़िए शामिल हुए और आप देख रहे हैं कि इस यात्रा में नगरीय प्रशासन मंत्री kailash vijayvargiya भी शामिल हुए हैं। वो खुद कांवड़ उठाकर इस यात्रा में चल रहे हैं।